Hello everyone, welcome to my channel. So guys, मैं नहा के रेडी हो चुकी हूँ एंड आज है संडे, तो मैंने हेयर वॉश भी किया था। और अभी हम लोग जाएंगे बाहर ब्रेकफास्ट करने के लिए, क्योंकि संडे है तो मैं घर पे कुछ भी नहीं बनाने वाली हूँ, क्योंकि आज संडे को मेरी भी छुट्टी है ब्रेकफास्ट बनाने से। तो ब्रेकफास्ट करने के लिए हम लोग बाहर जाएंगे, देखते हैं बाहर जाके क्या खाते हैं।
पिछले कुछ दिनों से हम लोग ट्रेवल करने में बहुत ही ज़्यादा बिजी थे, जिसकी वजह से भी बहुत थकावट भी हो गई और अभी भी हमारे काम बहुत ही ज़्यादा पेंडिंग पड़े हुए हैं। अभी तक हम रूटीन पे एकदम से नहीं आ पाए।
मैं, मैंने कुछ खाया था मैंने।
क्या खाया था? खाया था चीकू?
नमकीन।
नमकीन खाया था तुमने?
हम्म,
अच्छा,
हम्म।
और
ओ, और कुछ नहीं किया।
कुछ नहीं किया?
हम्म।
अब कहाँ जा रहे हो?
अब मैं तो अब मैं तो चल रहा हूँ।
बस बस इतना मत सोच।
हमारा तो छत्ती हो गया।
हाँ तो छत दिखेगा नहीं।
सुनो सुनो।
अभी हम लोग पहुंच चुके हैं छोले कुलचे खाने के लिए, क्योंकि बाहर निकलने के बाद हमने डिसाइड किया कि क्या खाएंगे नाश्ते में, क्या नाश्ता करें सुबह से। तो बस छोला कुलचा दिखा तो हमने सोचा क्यों ना छोले कुलचे ही खाए जाएं। फ्रेंड ने बोला कि यहाँ के छोले कुलचे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं, तो मैंने सोचा चलो यहाँ के भी छोले कुलचे ट्राई कर लेते हैं, क्योंकि अभी तक हम लोग जो हमारे घर के पास ही है तो वहाँ पे, वहाँ से ही अक्सर मंगवा के खाते थे। तो, तो अभी आज थोड़ा सा ना संडे है तो फुल मतलब घूमने के लिए मूड से निकले हैं, एकदम एंजॉय करने के लिए। तो यहाँ पे हम लोग छोले कुलचे खाएंगे और देखते हैं टेस्ट करके कि कैसे हैं इसके छोले एंड कुलचे।
तो अभी चीकू के पापा गए हुए थे छोले कुलचे हमारे लिए लेने के लिए, क्योंकि वो हमने सोचा कि हम यार कार के अंदर ही बैठे बैठे कंफर्टेबल होके खाएंगे, क्योंकि चीकू अगर बाहर जाते हैं ना तो आपको पता है कि बच्चे बहुत ही शैतानी, उसको रहता ना इसको भी मैं छू लेता हूँ, इसको भी ऐसा कर देता हूँ, मतलब हर चीज़ को टच करना रहता है, कुछ ना कुछ खुराफात करना होता है। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं गाड़ी में ही बैठे बैठे खा लूँगी। तो बस हम लोग वेट कर रहे हैं कि अभी वो लोग छोले कुलचे लेके आए और हम लोग खाएँ जल्दी से। और संडे है तो हमने इंजॉय किया कम से कम आधा दिन। आज हम कुछ भी नहीं सोचेंगे कि हमें घर जाके क्या करना है और मतलब दिमाग बिल्कुल इंजॉय वाला मूड रखेंगे। तो बस छोले कुलचे यहाँ पे आ चुके हैं। मैंने खा नहीं सॉरी पहले चीकू को खिलाया, क्योंकि उसके हाथ बहुत आगे आगे हो रहे थे कि ये वीडियो बनाने के चक्कर में मुझे खाने क्यों नहीं दे रही है। लेकिन फिर उसने, मैंने सोचा कि चलो बेटा पहले तुम्हें खिलाते हैं। उसी के साथ उसने दिया बढ़िया सा रायता, मतलब सुबह का नाश्ता ऐसा मिल गया ना, मज़ा आ गई नाश्ता करके। एंड इसके बाद हम लोग वहाँ से निकले और हम लोगों को सी एन जी डलवानी थी गाड़ी में, तो सी एन जी डलवाने के लिए पहुँच गए।
क्या
एंड इसके बाद फिर डिसाइड किया कि अब क्या करेंगे, तो सोचा कि थोड़ी देर हम पार्क में बैठते हैं, तो बस पार्क में पहुंच गए अपनी कंपनी को ज्वाइन करने के लिए। मतलब अब पूरा पार्क खाली था, बस हम ही लोग थे। तो बस मैंने सोचा कि आप, आप जो आपको करना है आप करो, मुझे जो करना है एक्टिविटी मैं करूँगी, बस मुझे आज डिस्टर्ब मत करो, मुझे कम से कम बस एकदम सुकून चाहिए, एकदम peaceful life.
चीकू रुको बेटा,
ऐसा लगता है ना भागम भाग वाली लाइफ इतनी बोरिंग लगने लग गई है। अभी पिछले एक महीने से तो हम लोग ट्रेवल, कभी घर जाना कभी घूमना, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी चल रही थी। तो इसकी वजह से अभी तो मुझे चाहिए बिल्कुल से कि एकदम रिलैक्स हो, कुछ भी ना सोचूं बस दिमाग में कि घर पे जाके क्या काम करना है, अभी बस यहाँ पे हूँ तो बस एकदम चिल करूँ, ऐसी वाली फीलिंग यहाँ पे मैं आराम से, इसलिए मैं अकेले बैठी हुई थी।
कहाँ जा रहे हो?
चीकू और चीकू के पापा दोनों वो झूला झूल रहे थे, अपना वो भी एक्टिविटी कर रहे थे जो उनको करना था, एंड मैं बिल्कुल अकेले शांत बैठी हुई थी कि थोड़ा सा तो मतलब एकदम अच्छी वाली लाइफ मिले, हमेशा कुछ ना कुछ दिमाग में चलता ही रहता है। और यहाँ पे साथ के साथ मैं वीडियो बना रही थी। वीडियो बनाने में बिल्कुल भी मेरा कंसंट्रेट नहीं था, बस मैं फ़ोन उठा के बस बना रही थी जो भी समझ में आ रहा था। ऐसा नहीं कि मैं ब्लॉग शूट कर रही हूँ, ब्लॉग बिल्कुल बस एकदम मैंने बोला ना कि बिल्कुल मैं आज अपनी कंपनी को ज्वाइन करने गई थी कि सिर्फ मैं अपने आप को मतलब सुकून वाला जो बैठ के एकदम सुकून मिल जाए ना, बस मुझे वही फीलिंग लेनी थी। क्योंकि पिछले कुछ दिनों से बहुत सारी दिमाग में चीज़ें चल रही थी जिनको मुझे भी अभी अपने दिमाग से निकालना था। एंड इसके बाद शाम के टाइम में अगेन किचन में एंट्री, देखो किचन में एंट्री तो हम लोग की होनी ही है, कितना भी हम लोग घूम ले बाहर कुछ भी कर लें लेकिन किचन नहीं छूट सकता। तो वैसे भी ये हमारा सौभाग्य भी है कि किचन में हमें खाना बनाने का मौका मिलता है अपने परिवार के लिए। तो बस आज बनानी थी पनीर, वो भी थोड़ा सा होटल स्टाइल में, देखती हूँ कैसी बना पाती हूँ, क्योंकि खाने वाले जब वो तारीफ़ करेंगे तो ही पता चलेगा ना कि बनी कैसी है। तो यहाँ पे मैं तो अपने पूरे एफर्ट्स डालती हूँ कि अच्छा से अच्छा खाना बना सकूँ, बट खाने वालों के पे डिपेंड करता है कि उन्हें कैसा लगता है। एंड पनीर अच्छी बनी थी। एंड इसके बाद थोड़ा सा मावा रखा था, घर से लेके आई थी, तो उसको मैंने सोचा कि क्या बनाऊँ। फिर मैंने सोचा कि सबसे इजी है एंड सबसे टेस्टी रसगुल्ले। तो बस रसगुल्ले बनाने के लिए सबसे पहले मैंने चाशनी बनाया एंड थोड़ा सा उसमें इलायची डाल देते हैं तो टेस्ट अच्छा आता है। एंड यहाँ पे मावा रखा था, थोड़ा सा मावा मावा के मैंने मिठाई भी बना दिया, तो पेड़े बनाए थे तो उसका निका, वो निकाल दिया था। एंड इतना बचा हुआ था तो मैंने सोचा कि पूरे के मैं रसगुल्ले ही बना देती हूँ और कुछ बनाने का मेरा मन नहीं था। एंड चाशनी भी इधर बन के तैयार हो गई थी और तब तक मैंने सारे के सारे रसगुल्ले यहाँ पे बना दिए। एंड स्पीड देखो, काश की इतनी स्पीड रियल में ऐसी हो जाए ना, मतलब घर के सारे काम फटाफट से हो जाए तो कितना सुकून हो जाए हम लोग को। खास करके जो होम मेकर हैं उनको तो सुकून मिल जाए, घर में इतने काम रहते हैं, एक न एक काम छूट जाता है, कितना भी हम प्लान करके चल लें कि ये सारे काम आज निपटाने हैं, बट कोई ना कोई काम छूट ही जाता है। एंड इसके बाद जैसे कि पनीर का मैंने मसाला पहले तैयार करा था एंड अभी हम पनीर का लास्ट जो उसको वो तैयार करेंगे, तो यहाँ पे मैंने पनीर डाल दिया। एंड इसके बाद ग्रेवी मैंने पूरी मसाले की पीस के रख ली थी, उसको डाल दिया। तो आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। कमेंट करोगे तो समझ में आता है कि मेरी वीडियो देखता कौन कौन है, तो आप कमेंट में अपना नाम भी मुझे बता सकते हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।